Hello guys, welcome back to my channel. This is me your brother Danish. Hope करता हूँ सारे भाई बढ़िया हो गए, मैं बहुत बढ़िया हूँ। वीडियो कर दो लाइक, चैनल कर दो सब्सक्राइब। अभी मैं आ रखा हूँ ओखला में, कहाँ? मधुर बजाज में। मधुर बजाज में आप आओ, बजाज की कोई भी आपको बाइक देखनी हो, चाहे वो कंप्यूटर सेगमेंट की हो, चाहे ऐसे प्रीमियम सेगमेंट की हो, तो आज जो है इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं बजाज की डोमिनार 400। बेसिकली ये कोई टुच्ची मुच्ची बाइक नहीं है। डोमिनार एक ऐसी बाइक है जिसने ना आज से कुछ साल पहले ही ना 70 कंट्रीज़ की ना ओडिसी करी थी, और ये लगा लो उसमें ये जो है ना one of the best bike निकल कर आई थी। जितने भी फीडबैक आए हाईवे टूरिंग के लिए वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे थे, जिसके वजह से डोमिनार ने अपना एक लेवल सेट कर लिया है। आजकल आपने देखा होगा इंडियन मार्केट में चार सौ सीसी का जो है चरण बहुत ज़्यादा चल गया है, और फिलहाल बजाज ने ऐसा जो है कॉम्पिटिटर खड़ा कर दिया है इंडियन मार्केट में। इसी का ही छोटा वाला भाई जो पहले एन एस टू हंड्रेड में आया करता था, आज जो है दोनों सेम सेम कैटेगरी जो है ये शेयर करते हैं। इवन इंजन जो है वो भी शेयर करते हैं, और कुछ इसके ऐसे पार्ट्स हैं, कुछ ऐसी बोलूँगा एक्सेसरीज है वो इस बाइक में डाली गई है। बट वहीं पे रेट जो है ना ये कम से कम अगर बात करूँ तो ये कुछ चालीस से पचास हज़ार सस्ती हो जाती है, और ये चालीस से पचास हज़ार महंगी हो जाती है। तो इसमें क्या फ़ायदे हैं और क्या उससे बेहतर है, यानी कि एन एस फोर हंड्रेड से बेहतर है, उसके बारे में आपको बताते चलूँगा मीन वाइल वीडियो में। तो फटाफट से ना वीडियो को तो लाइक कर दो, चैनल पर नहीं सब्सक्राइब कर दो। और मैं आपको ये बोलूँगा कि अगर आपको बजाज की कोई बाइक देखनी हो तो आप जो है मधुर बजाज में विजिट कर सकते हैं। इवन अगर मेरा नाम लेके आप बाइक परचेज भी करोगे तो आपको जो है बेटर डील मिलने वाली है। और बाकी जो है फटाफट से बाइक को करते हैं हम एक्सप्लोर अपने स्टाइल में जैसे करते हैं, तो फटाफट आ जाओ क्लोज। तो दोस्तों ये रहने वाली है बाइक की फ्रंट एंड साइड प्रोफाइल। देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा जो है ना इसका अपीलिंग लुक दिखता है, काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है बाइक। और ये लगा लो जैसे दिखने में बाइक भारी भारी है ना, मतलब ये लगा लो भरी भरी ऐसी थोड़ा सा आपको भारी फील भी कराती है, क्योंकि इसका वेट जो है ठीक ठाक है। अगर बात करिए यहाँ से इसके व्हील की, तो इसमें जो है ना और उस बाइक में जो है व्हील का डिफरेंस आ जाता है। तो इसमें डायमंड कट अलॉय मिलते हैं, इसमें नॉर्मल मिलते हैं, ठीक है जी। तो ये एक थोड़ी सी खासियत है, थोड़ा सा प्रीमियम का टच जो होता है ना वो उसमें देखने को मिल जाता है। तो फ्रंट का जो व्हील है वो रहने वाला है सेवनटीन इंच का, एंड अगर बात करें रियर वाला व्हील वो भी सेवनटीन इंच का रहने वाला है। टायर जो है इसके अंदर दोनों ही रेडियल देखने को मिल जाते हैं। एम आर एफ के बढ़िया जो होते हैं ना वो टायर यहाँ पे डाले गए हैं। साइज़ की बात करूँ तो वन टेन सेक्शन का टायर यहाँ मिलता है आपको देखने के लिए, जो कि सुपर वाइड रहने वाला है। देख सकते हैं इसकी ग्रिपिंग काफ़ी अच्छी है, मतलब कॉर्नरिंग वगैरह करने में आपको जो है काफ़ी हेल्प करते हैं और काफ़ी अच्छा कॉन्फिडेंट जो है आपका गेन भी हो जाता है वाइल Riding, ठीक है। अगर पीछे की बात करूँ तो यहाँ पे अगेन आपको जो है ना सुपर वाइड टायर मिलता है बढ़िया ग्रिप के साथ, और 150 सेक्शन, जी हाँ सही सुना आपने, 150 सेक्शन का जो है यहाँ पर रेडियल टायर मिलता है जो कि ट्यूबलेस रहने वाला है। जैसे कि बात करूँ यहाँ पे एवेंजर का टायर देखो, उसकी प्रोफाइल थोड़ी ज़्यादा मिलेगी कंपेयर करें इससे तो इसकी थोड़ी कम होती है, तो इस वजह से टायर की प्रोफाइल तो भले ही कम मिलेगी, बट यहाँ पे आपको बेहतर ग्रिप और बाकी वाइडनेस जो है वो काफ़ी भर भर के मिलने वाली है। अगर बात करें यहाँ पे डिस्क ब्रेक की, तो ये लगा लो डुअल चैनल एबीएस का ये बाइक आती है। एंड फ्रंट की जो डिस्क प्लेट है उसका साइज रहने वाला है तीन सौ बीस एम एम का, और स्टैंडर्ड डिस्क ब्रेक देखने को मिलती है इसके अंदर। एंड साथ में आपको बहुत बड़ा सा जो है ना एबीएस का रिंग देखने को मिल जाता है, और डुअल पिस्टन वाला बाइब्रे का जो है कैलिपर मिल जाता है। साथ में आपको जो है ना एंड्योरेंस के बढ़िया वाले यूएसडी सस्पेंशन देखने को मिलते हैं, जो कि सिल्वर कलर में रहने वाले हैं, जो काफ़ी अच्छा है। और इसके अंदर से ना एक साउंड आती है, अगर मैं नेल को यहाँ पर रब करूँ चीकी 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 <laughs> तो काफ़ी अच्छा लगता है, देख सकते हैं आप ये।
तो काफ़ी सही लगता है कुल मिला के। तो इसमें जो है ना आपको एक ही ऑप्शन मिल जाता है जो कि मिलता है सिल्वर कलर का, देख सकते हैं आप। चाहे आप इसमें ग्रीन कलर लो, चाहे आप मैट ग्रे वाला कलर लो, तो इसमें ऑप्शन आपको सिल्वर वाला देखने को मिलता है। और अगर बात करें फेंडर की, तो फेंडर ना मैं बोलूँगा डुअल टोन है, लेकिन क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, काफ़ी बढ़िया है। इस पर आप कैसे भी मार दो, ये टूटने वाला नहीं है, अनब्रेकेबल प्लास्टिक में बोलूँगा इसको। एंड पेंट की बात करूँ तो सिर्फ ये वाले पोर्शन पर आपको पेंट देखने को मिलता है, बाकी पूरा जो है मडगार्ड आपका मैट ब्लैक कलर में मिलने वाला है। और अगर इसमें जो ग्रीन वाला कलर आता है उसमें भी आपको जो है फ्रंट में आपको मैट कलर देखने को मिलता है जो कि ग्लॉसी रहने वाला है। एंड ये वाला पार्ट आपको अगेन ब्लैक मिलने वाला है, ठीक है जी। ऊपर की तरफ चलें तो यहाँ से साइड लुक चेक मारो आप, कितना ज़्यादा बढ़िया लगता है लुक, ये देख सकते हैं आप। काफ़ी अग्रेसिव सा लग रहा है, जैसे लग रहा है ये आई है और ये इसका जो है नोज़ और माउथ वाला जो है हिसाब किताब रहने वाला है। तो काफ़ी रोबस्टिक जो है ना इसका लुक रहने वाला है, काफ़ी अच्छा जो है इसका जो है विज़न निकलता है रात को, वह बहुत बढ़िया है। बहुत ज़्यादा ब्राइट रहने वाली है इसकी रोशनी, मतलब मैं अपने कैमरे की स्क्रीन में देख पा रहा हूँ, बट वही है कि मैं डायरेक्ट इसको देखूँगा तो मेरी आंखों में दर्द हो जाएगा, इतना तेज़ रहने वाला है ये। यहाँ से अगर मैं ऊपर जाऊँगा तो यहाँ पे आपको मिलेगी माउंटिंग, देख सकते हैं आप, ये रहने वाली नंबर प्लेट की माउंटिंग, बट ये प्लास्टिक के रहने वाली है। यहाँ पे जो है ना काफ़ी टॉलर जो आपको विंडस्क्रीन देखने को मिलेगी जो कि ट्रांसपेरेंट रहने वाली है और काफ़ी अच्छी क्वालिटी की जो है ना ट्रांसपेरेंट वाली यहाँ पे जो है विंडशील्ड देखने को मिलती है, जो कि नॉन एडजस्टेबल है, मतलब एडजस्ट नहीं कर सकते आपको, बट दिखने में कहीं ना कहीं जो है ऐसा लगता है कि जैसे हम इसे एडजस्ट कर सकते हैं, राइट। यहाँ पे मिलते हैं आपको काफ़ी प्रीमियम एलईडी इंडिकेटर जो कि नॉन फ्लेक्सिबल रहने वाले हैं। इसका थ्रो काफ़ी अच्छा है और काफ़ी अच्छे लगते भी हैं, स्लीक से जो है इंडिकेटर, मतलब छोटा पैकेट बड़ा धमाका वाला जो है आपको ये फील करा देते हैं दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे आपको नकल गार्ड देखने को मिल जाते हैं, देख सकते हैं डुअल टोन कलर मिलेंगे। यहाँ पे ट्रांसपेरेंट जो है आपको ऊपर का ये वाला पीस देखने को मिलेगा, जो मतलब ये इसका एक्सटेंडर है बेसिकली नकल गार्ड का। और जो मेन नकल गार्ड है वो आपको जो है ना बाइक, वो सेम बाइक की बॉडी के कलर वाला मिलने वाला है, मैट ग्रे देख सकते हैं आप, काफ़ी अच्छा लगता है। एंड यहाँ पे जो इसके ऊपर बोर्ड लगाए हैं ना, ये लगा लो, ये बोर्ड भी एलेंकी वाले रहने वाले हैं, प्लस ब्लैक कलर में दिए, जो काफ़ी अच्छा लग रहा है। और कहीं ना कहीं मैं बात करूँ बजाज डोमिनार को मैंने यहाँ से यहाँ तक एक्सप्लोर कर लिया है, तो यहाँ पे मैं देख रहा हूँ मतलब डिटेल टू अटेंशन वाला जो काम होता है ना, मतलब फुल डिटेल वाला काम, वो यहाँ पे बखूबी देखने को मिल रहा है कि मतलब बजाज ने जो है ना अच्छे से काम किया है। और ये लगा लो हर एक चीज़ की ना build quality fit and finish काफ़ी अच्छी है, जो बात है। तो फटाफट से ना अब मैं आता हूँ डैशबोर्ड की तरफ। वाइल Riding ना आपको कुछ ऐसा डैशबोर्ड दिखाई देता है जब आप बाइक को राइड करते हो, ठीक है जी। तो काफ़ी टॉलर विंडस्क्रीन देख सकते हैं यहाँ पे। इसी के जस्ट नीचे यहाँ पे अगर आएंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा नेविगेशन माउंट। तो इसको नेविगेशन माउंट इसलिए बोलते हैं कि आपको वाइल Riding का भी नेविगेशन लगाना हो या मोबाइल होल्डर लगाना हो तो आप यहाँ पे लगा सकते हो। डेडिकेटेड माउंट यहाँ पे दिया है कंपनी ने, अब आपको आफ्टर मार्केट लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो बेसिकली एन एस के अंदर जो एन एस फोर हंड्रेड है उसमें वो चीज़ देखने को नहीं मिलती है, क्योंकि ये एक प्रॉपर स्पोर्ट्स टूरिंग मशीन है जिसे बोलते हैं कि आप इसमें लगा के आराम से टूरिंग वगैरह करो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यहाँ पे नेविगेशन माउंट होल्डर मिल जाता है, नीचे आपको जो है ना कंप्लीट जो है एलसीडी डिस्प्ले मिल जाती है। इसके अंदर फंक्शन क्या क्या मिल जाते हैं मैं आपको दिखा देता हूँ। पहले तो चाबी ऑफ करके चाबी मैं ऑन करता हूँ तो कुछ इस तरीके से जो है मीटर ऑन हो जाता है, बजाज का लोगो आ जाता है। तो यहाँ पे देखने को क्या क्या मिल जाता है हमारे को, इंजन क्विल ऑन करने के लिए बोल रहा तो ये मैंने ऑन कर दिया। तो यहाँ पे क्या है कि पेट्रोल कम इस वजह से रिफ्यूल का जो है नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल रहा है सच।
और बाकी अगर टॉगल करने के लिए बटन जो है तो यहाँ मिल जाते हैं बटन। तो यहाँ से जब मैं इसे दबाता हूँ तो यहाँ पे दिखाता है एवरेज फ्यूल कंजप्शन वन टू और ये इस तरह से बोलूँगा मैं कि इसमें आपको दिखाएगा भाई कितना पेट्रोल जो है कंजप्शन ले रही है बाइक कर रही है बेसिकली वो है। और अगर इसके अंदर बात करें और इन्फॉर्मेशन की तो ऐसा नहीं मिलती, इसके अंदर ब्लूटूथ कनेक्टिविटी नहीं मिलती, कोई नेविगेशन नहीं मिलता। बट मैं बजाज से ये बोलना चाहूँगा कि भैया 2024 चल रहा है, आपकी प्रीमियम बाइक है तो इसके अंदर ज़रूर से अपडेट लेके आएँ, चाहे तो मीटर अपडेट करें पूरा या फिर इसी के अंदर जो है फीचर्स ऐड ऑन करें, बट करें ज़रूर से, ठीक है जी। तो ये हो गया, नीचे आपको आरपीएम मिल जाता है, इधर स्पीडो मिल जाता है, इधर फ्यूल मिल जाता है, और नीचे नोटिफिकेशन आ रहे हैं A B S, neutral, malfunction, आपके इंडिकेटर्स, एंड यहाँ पे आता है लो, जैसे अभी लो फ्यूल है तो उसके लिए यहाँ पे एक वो आ रहा है, एंड यहाँ पे मिलता है आरपीएम लिमिट लाइट, ठीक है जी। और इधर मिलता है आपको चार्जिंग पोर्ट जो कि यूएसबी वाला रहने वाला, देख सकते हैं आप कुछ इस तरीके से। चाबी की बात करूँ तो चाबी का पैटर्न सेम वही रहने वाला जो पहले वाली जनरेशन में आया करता था डोमिनार में, ठीक है जी। एंड अगर बात करें यहाँ पे हैंडल बार की तो क्लिप ऑन हैंडल बार इसमें देखने को नहीं मिलता है, इसमें आपको नॉर्मल पाइप वाला हैंडल बार मिलता है, देख सकते हैं आप, सिंगल पाइप जिसे बोलते हैं। मैं यहाँ पे क्लच को जब दबा रहा हूँ ना तो कसम से स्लीपर असिस्ट क्लच में मिल जाता है, तो वो मुझे फील हो रहा है। ये लगा लो मैं अपने सिंगल फिंगर से ना इसे देखो ऑपरेट कर रहा हूँ कितने प्यार से, एकदम मक्खन की तरह जो है ना, मतलब वीटा लाइट नहीं मिलता यहाँ पे, अमूल मिलता है आपको एकदम स्मूथ, ठीक है जी। <laughs> तो कुल मिला के यहाँ पे कंट्रोल स्विच मिलता है। चाबी में अगर ऑन करता हूँ तो जैसे इसके डी आर एल ऑन हो जाते हैं, सेम यहाँ पे ना एमुलेशन लाइट भी आ जाती है, देख सकते हैं ब्लू कलर में, जो काफ़ी अच्छी लगती है। तो यहाँ मिल जाता है पासिंग के लिए, ठीक है। ये आपका हाई लो हो गया, टिक टैक प्रॉपर तरीके से कर रहे हैं। एंड ये आपके टर्न इंडिकेटर्स हो गए, इनकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। एंड अगर बात करिए यहाँ पे, हाँ ये काफ़ी बढ़िया है, और हॉर्न सिंगल मिल जाता है दोस्तों, ठीक है जी। तो यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे डेडिकेटेड रेड कलर का स्विच मिलेगा जो कि आपका जो है ना इग्निशन बाइक का ऑन ऑफ करता है। एंड यहाँ पे जो है आपको लाइट कंट्रोल करने के लिए बटन मिल जाता है, ये काफ़ी अच्छा फीचर है इसके अंदर, वरना आज के टाइम में तो ज़्यादातर कंपनी ये वाला जो है ना बटन हटा ही देती है कि भैया बस इतना सही प्लास्टिक बचेगा हमारा तो अच्छी बात है। तो इस वजह से इसमें यहाँ मिल जाता देखने को, तो ये काफ़ी सही लगा मुझे। एंड यहाँ पे आपको सेल्फ के लिए बटन मिल जाता है। तो अब बात सेल्फ की आई तो फटाफट से आवाज़ भी सुन लेते हैं इसकी। तो दोस्तों अभी जो है ना बाइक का आरपीएम रहने वाला है 1500 आरपीएम। जी हाँ सही सुना आपने, 1500 आरपीएम पे ना अभी बाइक स्टार्ट हुई है, क्योंकि अभी क्या है कोल्ड स्टार्ट हुई है, ठीक है। तो इंजन की आवाज़ सुन लो, इसमें ना एक विसिल वाला साउंड आता है, जब मैं एक्सीलेटर दूंगा तब आपको फील होगा। तो फिलहाल आवाज़ सुन लो विदाउट एक्सीलेटर। तो ऐसी कुछ साउंड है इंजन की। अगर बात करें यहाँ पे जो साइड माउंटेड जो एग्जॉस्ट है जो कि डुअल बैरल है, फटाफट से क्लोज में आ जाओ। तो यहाँ पे साइड माउंटेड एग्जॉस्ट जो कि डुअल बैरल है, दोनों से आवाज़ आ रही है बढ़िया तरीके से। फटाफट से ना सुन लेते हैं इसकी आवाज़। तो सुनिए आपने इसकी आवाज़, मतलब जैसी इसकी बॉडी लैंग्वेज है ना, जैसी इसकी पर्सनैलिटी है, वैसे ही इसकी आवाज़ भी रहने वाली है। साइड माउंटेड एग्जॉस्ट में मिलता है डुअल बैरल, जिसकी वजह से काफ़ी बेसी आवाज़ आती है। और 400 सीसी की बाइक का जो एक धाड़ना होता है ना, रॉर करना होता है, वो काइंड ऑफ इसमें फील भी होता है।
तो दोस्तों आपने आवाज़ तो सुन ली इस बाइक की, तो फटाफट से ना इसके दिल के बारे में जान लेते हैं कि दिल जो है कैसे परफॉर्म करता है, क्या इसका एनएम रहने वाला है। तो स्पेसिफिकेशन बता दूं आपको इंजन के बारे में, आपको बता दूं तो इंजन है इसका लिक्विड कूल, ठीक है, इसमें रेडिएटर लगा होता है, लिक्विड कूल इंजन है। और ये लगा लो हाई परफॉर्मेंस ओरिएंटेड बाइक बोलूँगा इसको मैं। और इसकी स्पेसिफिकेशन की अगर बात करूँ तो मैं आपको बता दूँ ये लिक्विड कूल इंजन के साथ साथ आपको मिलता है सिंगल सिलेंडर्स में देखने के लिए D O S C technology मिल जाती है इसके अंदर। और अगर बात करें पावर आउटपुट की तो पावर डिलीवरी इसकी मैक्स रहती है फोर्टी पी एस की, सही सुना आपने, फोर्टी पी एस। और अगर बात करें एन एम तो थर्टी फाइव एन एम जो है जनरेट करता है इसका इंजन, जो काफ़ी अच्छा जो है ना आपको इनिशियल और टॉप एंड में फील कराता है इसका इंजन। मतलब पावर आउटपुट बहुत अच्छी है, पावर डिलीवरी बहुत अच्छी है। तो दोस्तों आपको मैंने इंजन के बारे में बता दिया, फटाफट जान लेते हैं फ्यूल कैपेसिटी इसमें कितनी मिल जाती है। जो मतलब टैंक है ना ये काफ़ी बड़ा देखने में लगता है, इसके ऊपर जो है ना प्लास्टिक की कोटिंग लगाई गई है, प्लास्टिक की कोटिंग का ये आता है, काफ़ी मस्कुलर सा दिखता है। और ये लगा लो यहाँ पे थ्री डी एनवलप में डोमिनार जो है ये देखने को मिल जाता है लोगो, ठीक है जी। अब बात करें फ्यूल कैपेसिटी की तो तेरह लीटर की फ्यूल कैपेसिटी मिल जाती है। बजाज से मुझे एक शिकायत है, इतनी अच्छी बाइक बनाई है तो कम से कम पंद्रह लीटर देना चाहिए था, तेरह लीटर दे रखा है यार बताओ। तो तेरह लीटर की फ्यूल कैपेसिटी मिल जाती है, ई ट्वेंटी कंप्लाइंट ये बाइक रहने वाली है। और मीटर के ऊपर ना छोटी सी डिस्प्ले मिल जाती है जिसमें आपको टाइम, ओडो और गियर शिफ्टिंग मिल जाती है। गियर शिफ्टिंग जो है ना आप चाहो तो स्विच कर सकते हो, फ्रंट वाली स्क्रीन पर ये इसके अंदर ऑप्शन है, आप अपने अकॉर्डिंग जो है यहाँ पे स्विच कर सकते हो। आपको बड़े वाली डिस्प्ले में गियर इंडिकेशन पोजीशन दिखाई देगी। तो ये हो गया इसके अंदर। और सीट हाइट जो है इसकी 800 सौ mm की रहने वाली है, सैडल हाइट जिसे बोलते हैं, 800 सौ mm की रहने वाली है। तो मतलब आराम से पाँच फुट साढ़े पाँच फुट बंदा जो है इसको चला पाएगा, उससे छोटा होगा तो ये लगा लो राइडिंग स्किल्स मैटर करते हैं, मैं ये बोलूँगा। दोस्तों इसके अंदर जो है ना आपको सिंगल स्टैंड मिलता है देखने के लिए, और जो सिंगल स्टैंड है वो काफ़ी प्रीमियम है। जैसे कि अगर बात करूँ यहाँ पे जो मिरर्स है ना दोस्तों, ये प्रीमियम है। इसकी लेग देखो पूरा पर, इसकी जो लेग देखो आप जो है ना प्रॉपर जो है ना एल्यूमिनियम की रहने वाली है, सेम एज इट इज़ वही क्वालिटी यहाँ पे भी डाली गई है। जो इसका साइड स्टैंड है देखो कितना प्रीमियम रहने वाला है। मतलब कि लगा लो इसके अंदर जो पैसे ज़्यादा दिखाई देते हैं ना हमारे को कि भैया ये चार सौ सीसी का बाइक है और ये चार सौ सीसी की है तो इसमें क्यों सस्ता है, ये क्यों महंगी है, तो वहाँ पे क्या है हर एक चीज़ ना डिटेल टू अटेंशन काम किया है बजाज ने। मतलब यहाँ पे प्रीमियमनेस है, आपको स्टैंड में भी देखने को मिल जाती है। साथ में यहाँ पे जो सम गार्ड लगा है, जो हमारा जो क्रैश गार्ड होता है, इसको भी देखो नॉर्मल ना देके थोड़ा सा एक्सटेंड कर दिया जो इसमें रेडिएटर है उसकी प्रोटेक्शन के लिए। और मैट कलर में काफ़ी अच्छा लगता है। इसमें बेस प्लेट मिलती है आपको एल्यूमिनियम की, साइड में प्लास्टिक की कोटिंग मिल जाती है इंजन पे। तो बेसिकली ऐसी छोटी छोटी चीज़ों पर ना बजाज ने काम करके दिया है डोमिनार में, जिसके वजह से थोड़ा सा प्राइस का हाई रहता है, ठीक है जी। तो यहाँ पे साइड स्टैंड मिलता है यहाँ पे देखने के लिए, सेंटर स्टैंड इसमें मिलता नहीं है। अगर आपको सेंटर स्टैंड लगाना है तो आपको अलग से एडिशनली जो है ना इसका पे करना होगा। और ये आपको जो है ना आफ्टर मार्केट में मिल जाता है, इसको बोलते हैं पैडॉक स्टैंड। तो आप ये लगा सकते हो अपनी बाइक में। तो इससे क्या आप रियर व्हील जो है ईजिली घुमा सकते हो, चेन when clean करनी हो वो कर सकते हो, ठीक है जी। यहाँ पे आपको जो है ना बाई डिफॉल्ट साड़ी गार्ड देखने को मिल जाता है लेडीज़ के लिए, बट लेडीज़ के लिए एक थोड़ा सा टास्क हो जाता है यहाँ पे पीछे बैठने के लिए, क्योंकि यहाँ पे जो है लेडीज़ फुटरेस्ट मिसिंग है, ठीक है जी। वो यहाँ पे नहीं मिलता लगा हुआ और आपको लगाने का ऑप्शन भी देखने को नहीं मिलता, क्योंकि ये एक तरह से स्पोर्ट्स स्कूटर बाइक है, इसमें लेडीज़ फुटरेस्ट नहीं होता दोस्तों। अगर बात करें यहाँ पे तो टेल वाला जो पैनल है देख सकते हैं आप, ये मैट फिनिश में मिलने वाला है, क्वालिटी एक नंबर रहने वाली है, बिल्कुल भी हिलता नहीं है। मतलब ये लगा लो अच्छी क्वालिटी का प्लास्टिक यूज़ करा हुआ है। यहाँ पे थ्री डी एम्बलम में आपको डी ये डी वाला जो डोमिनार का लोगो मिलता है काफ़ी अच्छा लगता है। 400 की बैजिंग मिल जाती है बिकॉज ये 400 इसको कैटेगरी में डाला गया है, बट इंजन जो है वो 373 सीसी का रहने वाला है। एंड यहाँ पे जो है ना थोड़ा सा और मैं बोलूँ खर्चा बढ़ा दिया कंपनी ने, मतलब तुम्हारा, क्योंकि <laughs> महंगी हो जाती है बाइक इस वजह से, क्योंकि यहाँ पे जो है ना आपको ग्रैब रेल के साथ में इंटीग्रेटेड जो है ना एक्सटेंड करके यहाँ पे जो आपको टॉप रैक का फैसिलिटी मिल जाती है। और टॉप रैक तो मिलता ही है, साथ में आपको बैक रेस्ट भी मिल जाता है जो काफ़ी क्यूट सा लगता है देखने में, देख सकते हैं आप। जो यहाँ पे कुशन यूज़ किया गया है सेम उसी का ही टुकड़ा यहाँ पे लगा के और बढ़िया जो है ना यहाँ पे रबर फिनिश में जो है इसको लगा के प्लेस करा गया, जिसकी वजह से क्या होता है, मतलब एक होता है ना कि आप राइड कर रहे हो और पिलियन राइडर जो है उसको जर्क ना आए, तो उसके वजह से जो है यहाँ पे एक बैक सपोर्ट डाला गया, जिससे क्या है कि कंफर्टेबली जो है राइड कर सकते हैं और ये चुभेगा भी नहीं, ठीक है, और सेफ्टी भी होती है। तो बेसिकली क्या है, टूरिंग मशीन होने के साथ साथ यहाँ पे कंपनी ने ना टॉप रैक भी दे दिया है, चार इसमें होल कर दिए हैं, आप इसमें आराम से इसमें एक प्लेट लगा के आप टॉप बॉक्स इसमें इंस्टॉल करा सकते हो। एंड यहाँ पे काफ़ी बढ़िया सा जो है ना प्रीमियम सा जो है टॉप रैक मिल जाता है। एंड पीछे की टेल लाइट है ये स्प्लिट टाइप की मिल जाती है आपको देखने के लिए, ठीक है जी। ये भी कंप्लीट एलईडी रहने वाली है। यहाँ मिलती है नंबर प्लेट लाइट जो रहने वाली है एलईडी, और ये लगा लो यहाँ नंबर प्लेट की माउंटिंग मिल जाती है। पीछे एक छोटा सा टुकड़ा मिलता है फोम का ताकि वाइब्रेशन प्रोड्यूस हो तो आवाज़ ना निकले। एंड यहाँ पे रिफ्लेक्टर मिल जाता है और काफ़ी टॉलर जो है यहाँ पे आपको मडगार्ड मिलता है जो कि पीछे की तरफ से मड वर्ड ना उछल गया है इस वजह से। एंड यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाते हैं जो काफ़ी अच्छे लग रहे हैं, देख सकते हैं आप। तो ये है इसकी रियर वाली प्रोफाइल। एंड पीछे वाला टायर मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया 150 सेक्शन का रहने वाला है, 230 mm की रियर डिस्क मिलने वाली जो कि स्टैंडर्ड रहने वाली है, और सिंगल पिस्टन वाला आपको जो है यहाँ पे कैलिपर मिलता है देखने के लिए जो कि बाई ब्रेकर रहने वाला है। तो ब्रेकिंग की बाइट पहले से पहले वाली जनरेशन से इसमें ज़्यादा अच्छी मिल जाती है देखने के लिए, जो इससे पहले आती थी। बेसिकली ये यूजी वर्जन है जो कि रहने वाला है टूरिंग वाला। इससे पहले नॉर्मल आती थी जिसमें टेलीस्कोपिक सस्पेंशन थे, उसकी जो ब्रेकिंग की बाइक थी रियर वाले की वो बिल्कुल बेकार थी दोस्तों, क्योंकि मैं खुद ओन करके रखी हुई थी बाइक, इस वजह से बता रहा हूँ। एंड रियर में आपको मोनो सस्पेंशन मिलता है नाइट्रोस कंपनी का जो काफ़ी बड़े रहने वाला है, एडजस्ट कर सकते हो, बट मैं ये बोलूँगा कि आप एडजस्ट मत करना, जैसा स्टैंडर्ड में ये सेट होकर आता है एज इट इज़ आप चलाओ इस बाइक को, आपको जो है सही कंफर्ट मिलने वाला है। तो जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग बताया था इसका ऑन रोड प्राइस भी हम जानेंगे इस वीडियो में, तो आपको बता दूं ये दिल्ली के अंदर ऑन रोड पड़ती है two lakh seventy eight thousand. जी हाँ, दो लाख अठहत्तर हज़ार रुपये की आपको ये बाइक पड़ती है ऑन रोड। अगर वही मैं बात करूँ एन एस फोर हंड्रेड जो अभी रिसेंटली लॉन्च हुई है इंडियन मार्केट में, तो बेसिकली इंजन दोनों का सेम सेम रहने वाला है, बट इसका जो प्राइस रहने वाला है वो रहने वाला है दो लाख सत्ताईस हज़ार रुपये। तो मतलब पचास हज़ार रुपये के आसपास जो है डिफरेंस देखने को मिल जाता है। तो पचास हज़ार में वहाँ पे ऐसा क्या मिल रहा है उसके लिए मैं आपको लिए ना एक डेडिकेटेड वीडियो बनाने वाला हूँ, जिसके अंदर मैं इस बाइक को उस बाइक के साथ कंपेयर करने वाला हूँ कि भाई दोनों में क्या क्या चीज़ें सेम रहने वाली है और क्या अलग रहने वाली है, और क्या उसमें प्रीमियम है और क्या इसमें नॉर्मल सा डाला गया है। उसके पीछे मैं डेडिकेटेड वीडियो बहुत जल्दी लेके आने वाला हूँ, जिसे बोलेंगे हम Dominar versus Pulsar four hundred Z comparison, ठीक है ना, वैसे कुछ बनाने वाला हूँ। बाकी ये वीडियो कैसी लगी बताना मुझे कमेंट सेक्शन में। फुल ऑन मेहनत चल रही है तुम्हारे लिए ताकि तुम अच्छी बाइक ले पाओ 2024 में या 25 में। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको, एक लाइक करना पड़ेगा, चैनल पर सब्सक्राइब करना पड़ेगा। मैं मिलता हूँ इस वीडियो में, till then bye, love you all, ride hard ride safe, बड़ों की इज्जत करो, खुश रहो, बाय बाय।